हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज गवर्नमेंट ने, केंद्र ने Supreme Court में एक एफिडेविट दायर किया है। उसमें कहा है rupees fifty thousand relief to be paid to kin of Covid victims, centre to Supreme Court. देखिए, इसका मतलब क्या है कि जिस भी व्यक्ति ने कोविड के कारण अपनी जान गंवाई है तो उसके परिवार वालों को एक्स ग्रेस यानी कह सकते हैं सहायता राशि के रूप में सरकार पचास हजार रुपये देगी। यानी पचास हजार जो जितनी भी देश में कोविड के कारण डेथ हुई हैं, मृत्यु हुई हैं, जिन लोगों को अपनी जान गंवाना पड़ा है इस पेंडेमिक में, उनके परिवार वालों को एक डेथ के हिसाब से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का क्लेम मिलेगा। देखिए, इस न्यूज़ पे हम पूरे विस्तार से चर्चा करेंगे कि क्या कहा सेंटर ने Supreme Court में और ये आपको पैसा कैसे मिलेगा। देखिए, आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आपको मेरा चैनल पे जो वीडियोस डाल रहा हूँ पसंद आ रही हैं तो लाइक और शेयर कर दीजिए। और देखिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। The families of Covid victims including those involved in relief operations. देखिए, वही अकेले नहीं जिनको कोरोना हुआ है, कोरोना की वजह से उनकी जान गई है, जो और सब भी लोग थे जो रिलीफ ऑपरेशंस में लगे हुए थे और उनको भी, यानी जैसे डॉक्टर्स हैं, पुलिस वाले हैं, जिनको मतलब लास्टली आप बोलोगे तो कोरोना उनको हो गया था एज ए रिलीफ ऑपरेशंस में, तो उनको भी will be given fifty thousand compensation from the state disaster response fund. देखिए SDRF, देखिए अगर मैं बात करूं सेंटर में तो NDRF होता है, और अगर मैं राज्य की बात करूं तो State Disaster Response Fund. तो जो डिजास्टर आपदा प्रबंधन फंड होता है, उस फंड से आपको जो, यानी जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, तो आपको यानी उनके जो भी जान गंवाई है उनके परिवार वालों को, उनके परिजनों को फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का कंपेंसेशन दिया जाएगा। ये गवर्नमेंट ने Supreme Court में कहा है। देखिए, एक्चुअली ये जो बात आई सामने कि गवर्नमेंट ने ऐसा कहा, तो आखिर ये सब शुरू कहाँ से हुआ था? तो एक्चुअली एक पीआईएल दाखिल की गई थी for seeking ex gratia of rupees four lakh each to kin of deceased. देखिए, एक पीआईएल में बोला गया था कि हर जो मृत्यु हुई है कोविड के कारण, उसके कंपनसेशन के लिए, सहायता राशि के लिए सरकार को चार लाख रुपए प्रत्येक डेथ के लिए देना चाहिए। तो Centre had opposed it, centre ने इसका क्या विरोध किया था, contended that giving an ex gratia amount of rupees four lakh each to kin of Covid victims wasn't possible due to limited resources as it would affect pandemic response on other aspects, leading to more damage than good. तो केंद्र ने यहाँ पर उसका विरोध किया इस और ये बोला कि अगर हम प्रत्येक को चार चार लाख रुपए एज ए ex-gratia या सहायता राशि के रूप में दे देंगे तो इसका क्या है, हम पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा और जो और हम रेस्पॉन्सेस कर रहे हैं पेंडेमिक से बचने के लिए वो और ज़्यादा इफेक्ट हो सकता है। द जैसे मैंने आपको बताया, National Disaster Management Authority has framed guidelines in his this regard following directions issued by the top court. The concerned family will submit their claims through a form issued by state authorities along with specified documents including those certifying the cause of death. देखिए अब ये क्या है, आपको जो फैमिली क्लेम करेगी उस क्लेम के साथ में एक फॉर्म इशू जो होगा, फॉर्म भरा वो स्टेट अथॉरिटी के द्वारा होगा, उसमें आपका सब स्पेसिफिक documents बताया जाएगा कि क्या-क्या documents हैं। और जो डेथ सर्टिफिकेट्स है उसमें आप जो डेथ हुआ है उस डेथ की डेट और कॉज ऑफ डेथ ये मेंशन होना कंपलसरी है, यानी उसमें लिखा होना चाहिए कि ये डेथ जो है कोविड की वजह से हुई है। The district disaster management authorities will ensure that the process of claim verification, sanction and disbursal is simple, robust and people friendly. देखिए ये बोला गया कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ हैं will ensure the process, उनको इसकी जिम्मेदारी दी गई है क्लेम को प्रोसेस करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए और सैंक्शन अथॉरिटी और जो अमाउंट में अकाउंट में आएगा उसके लिए डिसबर्सल इज सिंपल है, रोबस्ट है और बहुत ही ईजी है। All claims must be settled within 30 days of submission of the required documents. देखिए जो जो भी documents रिक्वायरमेंट होगी उस डॉक्यूमेंट के साथ जैसे ही आप अपना क्लेम जमा कर देते हैं 30 डेज के अंदर वो पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा। And disbursed through the Aadhaar link direct benefit transfer procedures, तो जो यानी डायरेक्ट आपका पैसा जो है आपके अकाउंट में आएगा। The centre's affidavit said in case the decision of the committee is not in favour of the claimant, यदि उनको लगता है किसी वजह से कि भाई इनको पैसा नहीं दिया जाना चाहिए या इनकी जो documents हैं वो पूरे नहीं हैं, या मान सकते हैं कि जो डेथ का रीज़न है वो उसमें सही से मेंशन नहीं है या नहीं लिखा हुआ है due to Covid, a clear reason for the same shall be recorded. अगर ऐसा कुछ होता है तो उसके सामने लिखा जाएगा कि ये इस वजह से नहीं दिया गया है। तो अब ऐसा भी हो सकता है कि इसकी वजह से कुछ ग्रीवेंसेस हों लोगों के बीच में, तो grievances if any will be handled by district level committee consisting of additional district collector, जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होगा वो, chief medical officer of health, additional chief medical officer of health और द प्रिंसिपल और head of department of the medicine at a medical college if one existing the district. जो भी डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल होगा उनकी एक कमेटी बनेगी, वो कमेटी फिर उसको लुक आफ्टर करेगी।
And a subject expert, और उसमें एक सब्जेक्ट एक्सपर्ट भी होगा। In June the Supreme Court had ruled that families of those who died from Covid should get financial compensation and gave the National Disaster Management Authority 6 week to decide on the amount and frame the required guidelines. देखिए जून में Supreme Court ने कहा था कि जो NDMA है, National Disaster Management Authority, यानी जो आपदा प्रबंधन के लिए जो ये चीज़ बनाई गई थी, बोला अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, फाइनेंशियल कंपनसेशन नहीं देते हैं, आपका पर्पज ही एक्चुअली बनाने का ये था कि आप आपदा में लोगों की हेल्प करें, अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप अपनी संवैधानिक ड्यूटी नहीं कर रहे हैं। तो और उनको 6 वीक्स का टाइम दिया गया था to frame the required guidelines and the amount. A bench led by Justice Ashok Bhushan had directed the NDMA to determine in 6 weeks the ex gratia amount to be paid to the family of each COVID victim. However, it has said it won't be proper for the court to direct a particular amount to be paid. On September 3, it had expressed displeasure over delay in framing guidelines of for issuance of death certificate to the families of victim. तो 3 सितंबर को भी क्या है, Supreme Court ने अपनी नाराज़गी जताई थी कि ये डिले क्यों किया जा रहा है। अब देखिए हम बात करते हैं कि इंडिया में अप्रोक्स मान मोटा-मोटा माना जा रहा है कि लगभग 4.5 लाख डेथ जो हैं कोविड से जुड़ी हुई हैं। या तो आप देखिए जो कोविड जिनको हुआ है वो, या जो कोविड ऑपरेशंस में लगे हुए थे, रिलीफ फंड में लगे, रिलीफ ऑपरेशंस में लगे हुए थे, तो उनकी भी जो जान गई है, अगर मैं बात करूं तो लगभग 4.5 लाख जानें इसमें गई हैं। Since the pandemic broke out in January 2020, the some states have already announced compensation for families who have lost members to Covid. देखिए कुछ स्टेट्स हैं जिन्होंने ऑलरेडी अपने यहाँ पे कोविड की वजह से जो कंपनसेशन है, जो डेथ हुई है, उसके लिए कंपनसेशन ऑलरेडी डिक्लेयर किया हुआ है। जिसमें अगर मैं बिहार की बात करूं तो बिहार है 4 lakhs per family, Madhya Pradesh 1 lakhs and Delhi 50,000। तो ये ऐसा अमाउंट है जो ऑलरेडी कुछ स्टेट्स ने, इन 3 स्टेट्स ने अपने यहाँ पे जारी किया हुआ है ऑलरेडी। तो सेंटर की तरफ से जो बोला गया है, तो उन्होंने बोला है कि हर स्टेट जो अपना राहत प्रबंधन है, आपदा राहत प्रबंधन कोष है, उस कोष से 50,000 रुपये इसकी सहायता राशि 30 डेज़ के अंदर जैसे ही documents पूरे सबमिट कर दिए जाते हैं, और ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर किया जाएगा। और इसका जो प्रोसीजर है, क्या-क्या documents रिक्वायरमेंट हैं, वो जल्दी ही ये सब बता दिया जाएगा NDMA की, NRDMA की साइट पे। तो ये थी आज की जानकारी। देखिए इसमें जानकारी कम अगर आप बात करें तो ये एक तरह से हो सकता है कि आप लोगों को आपने आस पड़ोस में जो भी आपको कुछ इस टाइप की चीज़ें लगे उन लोगों को थोड़ा बताना होगा, गाइड करना होगा। हो सकता है कि जैसे भी कुछ नेक्स्ट अपडेट आएगा मैं डिस्क्रिप्शन में भी और कमेंट बॉक्स में भी इसमें ऐड कर दूंगा। चलिए, ये थी हमारी आज की वीडियो। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मेरा ये प्रयास आपको कैसा लगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।